हेलो दोस्तो टेडिंग न्यूज में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम लोग MTR Technologies Limited Share के बारे में बात करने वाले हैं MTR Technologies Limited Share का यहाँ पे Q4 Result Announce हो चुका है दोस्तो Q4 के साथ साथ हम लोग यहाँ पे इनके डिविडेंट के बारे में भी बात करेंगे तो दोस्तो वीडियो को लास तक जिरूर देखेगा वीडियो शुरू करने से पहले मैं बताना चाहूंगा Share Market से जुड़ो ही केवल Authentic News यह आप लोगों को इस चैनल पे प्रोवाइड किया जाता है Authentic यानि की जो Official News निकल के आती है सिर्फ उनी News को कवर किया जाता है तो अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो फटा फट सब्सक्राइब कर लीजे सबसे पहले यहाँ पे बता दूए MTR Technologies Limited का Results सांदार रहा दोस्तो जिसकी वज़ा से आप लोगों को यहाँ पे आज के दिन देखेंगे डिविडेंट के बारे में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे इन्हों ने जो फाइनल डिविडेंट एनाउंस किया है दोस्तो आप लोगों को तीन रुपए पर शेयर आप लोगों को काफी ज़्यादा दिक्कते आ रही होंगी तो सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे short मैं लिख के रखा हूँ यहाँ पे मैं आप लोगों को Q4 का नंबर बता देता हूँ आप देखें MTR Technologies में quarter 4 2021 के अंदर अगर net profit की बात कर ली जाए तो अगर आप net profit देखेंगे तो 18 करोड रुपए का दोस्तों यहाँ पे MTR Technologies के अंदर आप लोगों को net profit करते हुए नजर आईए पिछले साल quarter 4 2020 से compare करेंगे तो 9 करोड का net profit generated किया था MTR Technologies से तो पिछले साल से अगर इस साल compare किया जाए तो आप लोगों को यहाँ पे company ने approximately नहीं बोलूँगा मैं accurate exactly double कर दिया है अपने profit को 2020 के comparison में 2021 के अंदर वहीं पे income की बात कर ली जाए तो 69 करोड रुपए का net income यहाँ पे MTR Technologies ने जनरेट किया पिछले साल quarter 4 2020 की बात कर ली जाए तो 62 करोड रुपए का आप लोगों को net income जनरेट करते हुए नजर आई थी तो overall देखेंगे तो net income भी increase हुआ company ने dividend भी दिया और company ने यहाँ पे दोस्तों अपने profit को double भी किया है तो सब कुस देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पे company में काफी आप technical rating में यह stock आप लогों को bullish देखने को मिल ला है तो मतलब आप लोगों को यहाँ से buy करके चलना चाहिए moving averages में भी bullish देखने को मिल ला है technical indicators में check करइंगे bullish देखने को मिल ला है moving averages crossover में दिखेंगे तो neutral देखने को मिल ला है भाई ऐसा money control का कहना है तो आपका क्या कहना है दोस्तों MTR Tech को buy करके चलना चाहिए या wait करना चाहिए आप मुझे अपना suggestion comment box में जरूर बताईएगा उमीद है दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई होगी